हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Sunitha's vlog में। सुबह के दस बज रहे, सुबह के सारे काम हो चुके हैं मेरे, जो बासी काम होते हैं वो झाड़ू पोछा आंगन धोना और रंगोली वंगोली डालना सब हो चुका है। पानी नहाने के बाद मेरी पूजा भी हो चुकी है। सारे बासी काम होने के बाद मैं कपड़े भी धो डाली। फिर नहाने के बाद मैं कपड़े नहीं धोती क्योंकि पूजा करने का रहता मेरे को, इसीलिए। पूजा होने के बाद मैं ऊपर आई जो कपड़े रहते हैं सुखाने के लिए। ये कल के कपड़े हैं मेरे, अभी निकालूंगी, फिर आज के कपड़े फिर डालूंगी सुखाने के लिए। कल धूप ज़्यादा तेज़ नहीं थी इसलिए मैं रात को कपड़े बाहर ही छोड़ दी थी, ऊपर ही छोड़ दी थी। अभी सूख चुके हैं। आज धूप बहुत तेज़ है, कल धूप ही नहीं थी इसीलिए कपड़े ही नहीं सूखे थे। और ये कपड़े निकाल दूंगी अभी, फिर आज के कपड़े वो भी डाल दूंगी सुखाने के लिए। आप देख रहे होंगे कितनी धूप है, असल आँख भी नहीं खुल रही थी, उतनी तेज़ धूप थी। गर्मियों के दिनों में तो उतना झंझट नहीं रहता है कपड़े सुखाने का, बस दो दो तीन घंटे ही सुखा देती हूँ। ज़्यादा देर रखूँगी तो फिर कलर वगैरह कलर वगैरह शेड हो जाते हैं कपड़ों के। दो तीन घंटे सुखा देती हूँ मैं, तभी निकाल देती हूँ कपड़े। दिन भर तो कपड़े ऊपर ही नहीं रखती हूँ मैं। अभी नीचे आ चुकी हूँ मैं, कपड़ों को सारे सैंत कर लगाऊंगी। जो दिन भर पहनने के कपड़े हैं उसको अलग लगाऊंगी, जो रात में जो पहनते हैं बच्चे और दिनेश के पापा वो वो कपड़े अलग लगा दूंगी मैं। फिर सारे कपड़े मिक्स करके लगाऊंगी तो फिर ये वो निकाल कर फिर एक में एक सारे कपड़े फिर आ, बिगाड़ देते हैं जो घड़ी कर कर लगाते हैं कपड़ों को। इसीलिए जो भी कपड़े सबके अलग अलग लगा देती हूँ मैं, जिसके कपड़े उसके सेल्फ में रहते हैं। मैं पिछले वीडियो में आपसे कह रही थी मैं थोड़ा रूम में चेंज करी थी बोलकर, और मैं घर की क्लीनिंग क्लीनिंग करी थी ना जब, थोड़ा चेंज भी करी थी। ये जो मेरे पीछे अलमारी रखी हुई है मैं दूसरी साइड लगाई थी वहाँ से निकाल कर। फिर किसी ने कहा कि नहीं जहाँ थी वहीं लगा दो, वो आज तो ठीक नहीं है अब, इसीलिए फिर मैं जहाँ थी फिर उसको वहीं लगा दी। यहाँ अलमारी लगाने से मेरे को सब भरा भरा दिखता है, रूम बहुत छोटा दिखता है, थोड़ी परेशानी होती है और क्या करें, उसको रखने को जगह ही नहीं है। इसीलिए फिर से मैं अलमारी को यहाँ पर ही लगा। अभी फटाफट से कपड़े जल्दी जल्दी से घड़ी कर दूँगी अभी। उसके बाद घर के काम भी है, बर्तन भी मांजना है मेरे को, और घर भी सारे घर रूमों में झाड़ू भी मारना है। इसके बाद बहुत सारे काम है, बस चलते रहते काम। खाली बैठना मेरे को अच्छा नहीं दिखता है, मैं कुछ ना कुछ करते रहती हूँ। कभी ज़्यादा थकावट होती है तभी थोड़ा सा बैठती हूँ, लेकिन खाली बैठना अच्छा नहीं दिखता है, कुछ ना कुछ काम निकालते रहती हूँ मैं घर में। कपड़े घड़ी करने के बाद मैं बाहर आई तो यहाँ पे ऊँट और घोड़े फिर रहे थे। बच्चों को घुमाते हैं उस पर चालीस पचास रुपये कुछ लेते हैं, बच्चों को एक दो तीन गलियाँ घुमाकर छोड़ देते हैं। हाँ, आजकल छुट्टियाँ चल रहे, बच्चे खेल रहे बाहर, उन लोग फिरते रहते हैं यहाँ पे घोड़ों को ऊँट को लेकर। शाम हो चुकी थी, थोड़ा सा स्नैक्स बनाई थी, वो खाई थी मैं शाम में। खाने के बाद अब रात की जो पकाने की तैयारी है वही कर रही हूँ। अभी रात को ही मिल रही हूँ मैं आपसे। यहाँ पे मूंग दाल बना रही हूँ मैं पालक की भाजी में। कल जो आपको पालक बताई थी सारी ख़राब हो चुकी थी, थोड़ी सी देख देख कर मैं थोड़ा सा साफ़ कर कर निकाली थी उसमें से, वही थोड़ी थी तो मैं बना रही थी मूंग दाल में। यहाँ प्याज काट रही हूँ मैं, आँखों में बहुत ज़्यादा जलन हो रही थी, प्याज में बहुत घाटपन था। और हरी मिर्च बता रही थी मैं, आ, ऐसा पेपर में लगाने से फ्रेश रहते हैं बोलकर। आप चीज़ें वेस्ट क्यों करना, चीज़ों लाते खाने के लिए बेकार में फेंकना नहीं चाहिए। जब बेकार में फेंकने को जाते हैं जब अच्छा नहीं दिखता है। इंसान खाने के लिए तो कमाता है, उसको फेंकना क्यों? कोई भी जानबूझकर नहीं फेंकता है, लेकिन गलती भी नहीं होना चाहिए, उसको देखना चाहिए मैं चीज़ लगा रही हूँ ठीक से है या नहीं। यहाँ सब्ज़ी छोंक रही हूँ मैं, थोड़ा सा तेल, एक दो तीन प्याज, थोड़ी सी एक चार पांच हरी मिर्च, तीन टमाटर ली थी मैं, लेकर इसको सब्ज़ी बनाऊंगी। अभी क्या है, सब्ज़ी थोड़ी बनानी है, दही की कढ़ी भी बनाऊंगी मैं अभी। पालक थोड़ी थी इसीलिए मैं प्याज में फ्राई करूँगी सोची थी, लेकिन सब्ज़ी थोड़ी बच जाएगी, बन जाएगी फिर बस नहीं नहीं होती है सबको, इसीलिए थोड़ी सी मूंग दाल में बनाऊंगी बोलकर बना रही हूँ। बस टमाटर काट कर डालूँगी इसमें, तेल में ही अच्छे से भून लूँगी इसको, टमाटर प्याज और हरी मिर्च को।
इसके बाद इसमें हल्दी, थोड़ी सी नमक और लाल मिर्च भी डाल दूँगी इसमें। हरी भाजियों में लाल मिर्च मैं नहीं डालती हूँ, हरी मिर्च में ही बनाती हूँ। लहसुन और हरी मिर्च कूट कर डालती हूँ, मगर सब्ज़ी थोड़ी बनानी थी इसीलिए बस थोड़ी सी डाली थी लाल मिर्च। अब इसके बाद मैं डालूँगी पालक इसमें। मूंग दाल पालक डाल देकर जो पालक का जो पानी छूटता है उसमें ही पका लूँगी मूंग दाल को। पानी ऐड नहीं करूँगी, तेल में ही फ्राई कर लूँगी अच्छे से। बहुत अच्छी बनती है पालक की भाजी और मूंग दाल भी। ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए उसको, दाने दाने रहते हैं ना, बस उंगली से ऐसा तोड़कर देखना चाहिए, बस टूट रहा तो पक पकी गए सर का वो। ज़्यादा पकने से वो ठीक नहीं बनती है सब्ज़ी, थोड़े दाने दाने रहना चाहिए सब्ज़ी में। ऐसे ही बनाती हूँ मैं हमेशा। आप देख रहे होंगे पालक, बस बहुत सारी पालक थी, बस इतनी बची थी, वो भी छाट कर साफ़ कर कर निकाली थी मैं उसको। अभी डाल दूँगी इसमें, साफ़ धोकर लगाई थी पालक को। आप ये ड्रेस देख रहे होंगे, मैं एक वीडियो में बताई थी मैं आपको, ये अजियो से लिए ली थी मैं और बड़ा साइज़ आया था मेरे को। इसकी फ़िटिंग करी थी लेकिन फिनिशिंग सही नहीं थी, बहुत सारी सिलाई मारी थी इसको, मगर पहनने में ठीक नहीं लग रहा था वो, इसलिए मैं इसको खोल दूँगी अभी। इसका कुछ करूँगी, काट कर इसको फिटिंग सही बनाऊँगी। मैं बताऊँगी आपको एक वीडियो में मैं इसको फिटिंग से कैसा बनाऊँगी, काट कर इसका जो साइज़ है ठीक से बनाऊँगी। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे दिखे तो कमेंट भी करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।